गाना खत्म होते होते इंदिरा पूरी तरह से इमोशनल हो गईं और उन्होंने अपने चेहरे पर हाथ रखकर सबके सामने हिंदी सिनेमा के अमर गायक mohammed rafi को इस दुनिया से रुखसत हुए तकरीबन 42 वर्षों का समय गुजर चुका है, मगर रफ़ी साहब के लाखों फैंस आज भी इस दुनिया में मौजूद हैं जो उनके गानों को सुनते हैं और उनके गानों को सुनकर उनके दिल को बड़ा सुकून मिलता है। इन्हीं mohammed rafi के सुरों में सजे एक गीत को सुनकर देश की तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती indira gandhi जी ने सबके सामने अपने चेहरे पर हाथ रखकर कहा था, चुप हो जाइए रफ़ी साहब, अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। कौन सा गाना गाया था mohammed rafi ने indira gandhi के सामने और क्यों कही थी indira gandhi ने ये बात, जानेंगे इस वीडियो में। हिंदी सिनेमा को गोमती के किनारे जैसी ऑल टाइम क्लासिक फिल्म देने वाले मशहूर बॉलीवुड डायरेक्टर सावन कुमार टाक भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के बड़े मुरीद हुआ करते थे। जब साल 1964 में पंडित नेहरू का निधन हुआ तब सावन कुमार टाक के दिल को बड़ी चोट लगी। उन्होंने फैसला किया कि वो पंडित नेहरू को समर्पित एक फिल्म बनाएंगे। उन्होंने खुद ही पंडित नेहरू से जुड़ी हुई एक फिल्म की कहानी सोची और फिल्म नौनिहाल बनाने की तैयारियों में लग गए। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे मशहूर बॉलीवुड डायरेक्टर राज मरब्रॉस। जब सावन कुमार इस फिल्म को बना रहे थे तो उनके दिमाग में आया कि अगर ये फिल्म पंडित नेहरू को समर्पित है तो इस फिल्म में एक गाना भी ऐसा होना चाहिए जो पंडित नेहरू को समर्पित हो। ये मुश्किल काम उन्होंने सौंपा मशहूर शायर कैफ़ी आज़मी साहब को। कैफ़ी आज़मी ने एक गीत लिखा जो पंडित नेहरू के विचारों को, उनकी पूरी शख्सियत को बयां करता था। गीत के बोल थे, मेरी आवाज़ सुनो, प्यार का राज सुनो। जब सावन कुमार ने कैफ़ी आज़मी से ये गीत सुना तभी उन्होंने फैसला कर लिया था कि इस गीत को वो mohammed rafi से ही गवाएंगे। यही हुआ, mohammed rafi ने ये गीत गाया, फिल्म नौनिहाल बनकर तैयार हुई। साल 1967 में ये फिल्म रिलीज हुई। ये फिल्म एक ऐसे अनाथ बच्चे की कहानी थी जिसे ये मालूम हो जाता है कि पंडित नेहरू उसके रिश्तेदार हैं और वो पंडित नेहरू से मुलाकात के लिए दिल्ली के लिए निकल पड़ता है और उसका ये सफ़र ख़त्म होता है पंडित नेहरू के जनाजे में। ये फिल्म रिलीज़ हुई और सुपर डुपर हिट होने लगी। फिल्म की इतनी बड़ी अपार सफलता को देखकर फिल्म के डायरेक्टर राज मरब्रॉस ने सावन कुमार को आइडिया दिया कि क्यों ना अर्जी दाखिल कर भारत सरकार से ये दरख्वास्त की जाए कि इस फिल्म को पूरे देश में टैक्स फ्री कर दिया जाए।
सावन कुमार को यह आइडिया तो बड़ा अच्छा लगा कि फिल्म को देश भर में टैक्स फ्री कर दिया जाए, मगर ये आइडिया कि भारत सरकार से अर्जी दाखिल कर दरख्वास्त की जाए उन्हें नहीं अच्छा लगा, क्योंकि उन्हें लगा कि पता नहीं भारत सरकार इस अर्जी को मंजूर करे या ना करे। इसके बजाय उन्होंने सोचा कि क्यों ना प्रधानमंत्री श्रीमती indira gandhi जी से मिलकर खुद पर्सनली उनसे रिक्वेस्ट की जाए कि वो इस फिल्म को पूरे देश में टैक्स फ्री कर दें। मगर अब indira gandhi से मुलाकात होगी कैसे? सावन कुमार उस वक्त बॉलीवुड के इतने बड़े नाम भी नहीं थे। सावन कुमार ने मदद ली अपनी ही फिल्म नौनिहाल में एक कैरेक्टर रोल प्ले करने वाले एक्टर हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय से। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय पेशे से शायर थे और शौक से अदाकार थे। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय का indira gandhi से बहुत पहले का परिचय था, क्योंकि हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय मशहूर कांग्रेस नेता सरोजिनी नायडू के छोटे भाई थे, इसीलिए नेहरू गांधी परिवार से उनका बहुत पहले से ही पर्सनल टच था। दूसरा, पंडित जवाहरलाल नेहरू और श्रीमती indira gandhi दोनों ही हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय की कविताओं के बहुत बड़े प्रशंसक थे। तो हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय के जरिए फिल्म नौनिहाल के प्रोड्यूसर सावन कुमार टाक, डायरेक्टर राज मब्रॉस और म्यूजिक कंपोजर मदन मोहन ने indira gandhi से मुलाकात की। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने indira gandhi को इस मुलाकात का प्रयोजन बताया कि सावन कुमार जी चाहते हैं कि आप इनकी फिल्म नौनिहाल को पूरे देश में टैक्स फ्री कर दें। indira gandhi ने एक मिनट तक सोचा और फिर कहा, ठीक है, मैं इस विषय पर सोचूंगी। सावन कुमार को लगा कि लगता है इंदिरा जी बात टालने के लिए कह रही हैं। सावन कुमार ने कहा, इंदिरा जी आप पहले फिल्म देख तो लीजिए, उसके बाद विचार कीजिएगा। दरअसल सावन कुमार ने सोचा कि हो सकता है इंदिरा जी इसे एक आम सी फिल्म समझ रही हो, फिल्म देख लें, चूंकि ये फिल्म उनके पिताजी पंडित नेहरू से जुड़ी है तो फिल्म देखकर वो खुश हो जाएंगी और खुश होकर शायद वो टैक्स फ्री करने का फैसला कर दें। मगर indira gandhi ने कहा कि उनके पास तीन घंटे की इतनी लंबी फिल्म देखने का टाइम नहीं है। इससे पहले कि सावन कुमार कुछ कहते, बगल में बैठे म्यूजिक कंपोजर मदन मोहन ने तपाक से कहा, ठीक है इंदिरा जी, अगर आपके पास नेहरू जी को समर्पित तीन घंटे की इतनी लंबी फिल्म देखने का टाइम नहीं है तो आप नेहरू जी को समर्पित पाँच मिनट का एक छोटा गाना ही सुन लीजिए। इंदिरा इसके लिए राजी हो गई। गाना बजाया गया, मेरी आवाज़ सुनो, प्यार का राज सुनो। mohammed rafi ने इस गाने को इतनी दर्द भरी आवाज़ में और इस दर्द भरे अंदाज में गाया था कि इंदिरा मगन होकर इस गाने को सुनने लगी। बरबस ही उनकी आंखें अपने आप बंद हो गई थीं।
इस गाने को सुनने के दौरान ही उन्हें अपने पिता पंडित जवाहरलाल नेहरू की याद आने लगी थी। गाना खत्म होते होते इंदिरा पूरी तरह से इमोशनल हो गईं और उन्होंने अपने चेहरे पर हाथ रखकर सबके सामने धीमे से कहा, चुप हो जाइए रफ़ी साहब, अब मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। और ये कहकर इंदिरा झट से उठकर अपने प्राइवेट केबिन में चली गईं और अपने प्राइवेट केबिन में बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। उन्हें अपने पिता पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहुत याद आ रही थी। बाहर सावन कुमार, मदन मोहन, हरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय अवाक बैठे हुए थे, क्योंकि उन्होंने इस दृश्य की कल्पना भी नहीं की थी। दस मिनट बाद indira gandhi का सेक्रेटरी सावन कुमार के पास आया और सावन कुमार से बोला, आप लोग घर जाइए, मैडम ने कहा है आप लोगों का काम हो जाएगा। और इसके अगले ही दिन भारत सरकार की तरफ से ऑफिशियली जियो जारी किया गया, जिसके तहत फिल्म नौनिहाल को पूरे देश में टैक्स फ्री कर दिया गया। ये था जादू mohammed rafi साहब की आवाज़ का, उनके दर्द भरे अंदाज का, कि इतनी सख्त लौह महिला के दिल के तार भी झंकृत हो उठे और वो भी रोने पर मजबूर हो गई। मुझे यह किस्सा बड़ा ही दिल को छू लेने वाला लगा, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आपको भी ये किस्सा दिल को छू लेने वाला लगा हो तो अपने मोबाइल की बटन को छूकर कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दीजिए।